हेलो दोस्तों, बेसिक इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि अल्टरनेटर के अंदर डायोड क्यों लगाए जाते हैं और वायर वाउंड रेजिस्टेंस क्यों लगाई जाती है, AVR का क्या रोल होता है और अल्टरनेटर के ऊपर जिसे आप चोक कह देते हैं, ये ट्रांसफार्मर क्यों लगाए जाते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं सिंगल फेस अल्टरनेटर के बारे में ही आपको अच्छी तरह से समझाऊंगा, तभी आपको थ्री फेस अल्टरनेटर के बारे में समझ में आएगी। तो ये एक साढ़े सात किलोवाट का अल्टरनेटर है। देखिए चार डायोड इसके ऊपर लगे हुए हैं। ये क्यों लगे हैं, इनका क्या काम है और क्यों इसे लगाया जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर भी डायोड लगे हुए हैं। ये इतने सारे डायोड यहाँ पर लगे हुए हैं और ये डायोड क्यों लगाए जाते हैं। और उसके बाद बात आती है, और ये हैं स्लिप रिंग और कार्बन ब्रश। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मकसद है ना, वो आपको ये बताना है, जो मेन टॉपिक है कि अल्टरनेटर के अंदर जो फील्ड कॉइल होती हैं, फील्ड को दो तारों से वाइंड किया जाता है। एक तो तांबे की पतली तार होती है और एक तांबे की मोटी तार से फील्ड को वाइंड किया जाता है। आखिरकार दो कॉइलों को क्यों लगाया जाता है फील्ड पर? तो दोस्तों, इस चित्र के अंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये एक सिंगल फेस के अल्टरनेटर का चित्र है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाया गया है और I N चौवन जीरो आठ, जो ये संतरी रंग की जो मैंने लाइन खींची हुई है ना, ये पतली तार है जो अल्टरनेटर के फील्ड के ऊपर जो कॉइल गई हुई है ना, यानी कि फील्डों को जो वाइंड किया गया है पतली तार से, ये मैंने संतरी रंग के अंदर दिखाया है। और जो मोटी तार है उसको मैंने जामनी रंग के अंदर दिखाया हुआ है। तो पहले मैं बात करूंगा कि अल्टरनेटर एसी वोल्टेज पैदा करता है और कैसे पैदा करता है। मैं बात सिंगल फेस अल्टरनेटर के बारे में कर रहा हूं, तभी आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। ये एस और एन, साउथ पोल और नॉर्थ पोल, ये फील्ड हैं अल्टरनेटर की, और बीच में ये अल्टरनेटर का या आर्मेचर कह दीजिए या रोटर कह लीजिए इसे, इसके ऊपर दो स्लिप रिंग लगे हुए हैं, यहीं से दो तारें उठकर गई हुई हैं। ये याद रखना कि जब भी आप अल्टरनेटर चलाते हैं, ठीक है, हमने दो तारें किसी लोड से हटाई हुई हैं, दोनों तारों पर अगर आप टेस्टर के साथ चेक करेंगे ना तो दोनों तारों पर ही फेस शो होगा। जी हाँ, फेस शो करेगा टेस्टर दोनों तारों पर, और एक तार पर 80 वोल्ट आएंगे एसी और दूसरी तार पर 150 वोल्ट एसी आएंगे। लोड आपने अल्टरनेटर पर डाला हुआ है या नहीं डाला हुआ, ये वोल्टेज तो ऐसे के ऐसे ही रहेंगे और दोनों तारों में आपका टेस्टर जगेगा ही जगेगा।
दोस्तों, अल्टरनेटर के फील्ड पर दो वाइंड की जाती हैं, एक तो पतली तार की, एक मोटी तार की। उसके बारे में आज मैं बात करूँगा आपके साथ। ये दो बल्ब मैंने सीरीज में लगाई हैं, एक तो 200 वाट का मेरा बल्ब है और एक है 60 वाट का बल्ब। इसे चाहे आप एसी 220 वोल्ट दे दीजिए या डीसी 220 वोल्ट दे दीजिए, ठीक है। तो आपको पता है कि कौन सा बल्ब सबसे पहले जगे, क्योंकि 60 वाट के बल्ब का लोड कम होता है बजाय 200। ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर हम सीरीज में दो बल्ब लगाएंगे, एक 200 वाट का एक 60 वाट का, तो 60 वाट का बल्ब ही ऑन होगा, क्योंकि 200 वाट का तो लोड ज़्यादा है, ठीक है। अब बात करते हैं, मैंने क्या किया है कि अल्टरनेटर की जो फील्ड है उसे उतार कर एक तरफ धर दिया, जैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। कॉपर की कॉइल इसके ऊपर लपेटी हुई है, ये एक अल्टरनेटर की फील्ड है, ठीक है दोस्तों। और अब मैं क्या करूँगा, आप ज़रा ध्यान से देखना कि मैंने किया क्या हुआ है। मैंने इस फील्ड कॉइल को एक बल्ब की सीरीज में लगा दिया है, ठीक है दोस्तों। और ये बल्ब आपका 100 वाट का है। अब मैं 230 वोल्ट एसी दे रहा हूँ या डीसी दे रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। अब बात आती है कि फील्ड के अंदर क्या मैग्नेट बनेगा? नहीं बनेगा। अब जैसे जैसे मैं जहाँ पर 100 वाट का बल्ब लगाया यहाँ पर और बल्ब लगा देता हूँ, जैसे मैंने 10 बल्ब लगा दिए या 20 बल्ब लगा दिए, धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ाता चला जाऊँगा। तो एक टाइम तो ऐसा आएगा कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर 100 बल्ब लगा दिए 100 100 वाट के, तो उससे क्या होगा कि इस फील्ड कॉइल के अंदर मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा। ये वैसा ही है जैसे 200 वाट के बल्ब को और 60 वाट के बल्ब को मैंने सीरीज में लगाया था और 60 वाट का बल्ब ऑन हो गया था। अगर 100 वाट के बल्बों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, लोड ज़्यादा हो गया, लोड ज़्यादा हो गया तो इस कॉइल के अंदर हमारी जो वोल्टेज है इसके अंदर ज़्यादा जाएगी और होगा क्या कि फील्ड कॉइल के अंदर मैग्नेट ज़्यादा बनना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, अल्टरनेटर के अंदर जो मोटी तार की वाइंडिंग की जाती है फील्डों पर, वो एक सीरीज वाइंडिंग होती है लोड के। अल्टरनेटर से जब हम बिजली लेते हैं ना, तो वो उस मोटी तार में से घूमकर ही हमें वोल्टेज मिलती है। जैसे जैसे हम लोड डालते चले जाएंगे अल्टरनेटर पर, वैसे वैसे क्या होगा, अल्टरनेटर की उस मोटी तार जो फील्ड कॉइल पर वाइंड की गई है उसके अंदर उतना ही मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, ये थ्योरी सिंगल फेस के अल्टरनेटर पर भी लागू होती है और थ्री फेस के अल्टरनेटर पर भी लागू होती है।
थ्री फेस के अल्टरनेटर पर क्या किया होता है कि जो जिसे आप चोक कहते हैं वो थ्री फेस का एक ट्रांसफार्मर ही होता है। थ्री फेस के ट्रांसफार्मर को सीरीज में लगा दिया जाता है और वहीं से उठाकर आगे हमें फेस मिल जाते हैं। जब जैसे जैसे हम उस पर लोड डालते हैं तो ट्रांसफार्मर क्या करेगा, अपनी प्राइमर पर जैसे उसका लोड डलेगा वैसे ही वो सेकेंडरी उतनी ज़्यादा वोल्टेज देगा। और सेकेंडरी के आगे डायोड लगे होते हैं, डायोड से आगे क्या होता है, अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों के साथ उसका कनेक्शन होता है, उतने ज़्यादा फील्ड कॉइल मैग्नेट बनाना शुरू कर देती है। अब आप ज़रा इसे ध्यान से देखें। स्लिप रिंग से तार उठाकर एक तो हमें डायरेक्ट मिल जाती होती है, सिंगल फेस के अल्टरनेटर की बात कर रहा हूँ मैं, आप देख भी लेना, ये ऐसे ही होता है, ठीक है। मैं आपको प्रैक्टिकल वीडियो भी दिखा दूंगा। दूसरी स्लिप रिंग से तार उठाकर आगे डायोड पर जाती है, ठीक है। उसके बाद वो सप्लाई उठकर अल्टरनेटर के फील्ड पर जो मोटी तार की वाइंड की होती है ना, ठीक है, उसमें से होकर फिर दूसरी साइड पर, दूसरी साइड डायोड पर आ जाती है और वहाँ से उठकर आगे फिर हमें आगे सप्लाई मिलती है, जहाँ पर मैंने ये 230 वोल्ट एसी लिखा हुआ है। और जो ये पतली तार है, जो मैंने ये संतरी रंग से ये तार बनाई हुई है, आपको दिखाया हुआ है, ठीक है। क्या होता है कि शुरू में जब अल्टरनेटर चलता है तो शुरू में तो आपको पता ही है कि किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब चालक को घुमाया जाता है तभी विद्युत धारा प्रवाहित तो होती है उस चालक के अंदर। तो दोस्तों होता क्या है कि शुरू में जब अल्टरनेटर को हम के रूटर को घुमाते हैं तो उसके स्लिप रिंगों से कुछ एसी वोल्टेज निकलती है, वही एसी वोल्टेज आगे जाती है ब्रिज रेक्टिफायर के ऊपर, जहाँ पर मैंने ये पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ है I N चौवन जीरो आठ, ठीक है। यहाँ से एक तार उठाकर जाएगी आगे, यहाँ पर एक वायर वाउंड रेजिस्टेंस लगी हुई है सौ ओम की, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आगे ये तार जो आगे गई है ये है अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों के ऊपर, जो पतली तार की वाइंड की हुई है फील्डों के ऊपर, वहीं से तार उठाकर आगे फिर डायोड के नेगेटिव पर गई हुई है। अब जैसे जैसे इसे एसी वोल्टेज मिलेगी वैसे वैसे ये डीसी वोल्टेज इन तारों को दे देगा, पतली तारों को, और इनमें मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा। मैग्नेट बनता चला जाएगा और क्या होगा, अल्टरनेटर के स्लिप रिंगों पर वोल्टेज आनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। लेकिन हमारे इंजन की एक लिमिट भी तो है ना कि वो किस आरपीएम पर घूम रहा है, ठीक है। उसी पर मैंने हमने सेट किया हुआ है कि 200 वोल्टेज हमको मिल रहे हैं। अब हम अल्टरनेटर के ऊपर लोड डाल रहे हैं, ठीक है। अभी मैंने बात मोटी तारों की नहीं की है, सिर्फ पतली तारों की बात की हुई है अभी, ठीक है। लोड डाल रहे हैं अल्टरनेटर के ऊपर तो क्या होगा, लोड जैसे जैसे डलेगा अल्टरनेटर के ऊपर तो अल्टरनेटर इंजन को भी दबाना शुरू कर देगा। अल्टरनेटर इंजन को दबाएगा तो इंजन की भी स्पीड आरपीएम धीरे धीरे कम होंगे। अगर आरपीएम ही कम हो जाएंगे तो उससे क्या होगा, अल्टरनेटर के स्लिप रिंगों पर वोल्टेज आउट भी कम होगी। कम होगी तो इस ब्रिज रेक्टिफायर जहाँ पर मैंने पॉजिटिव नेगेटिव लिखा हुआ है, ये आगे ये पतली तार गई हुई संतरे रंग की, ठीक है, इसके अंदर भी मैग्नेट कम बनेगा। ये तो वोल्टेज ही कम होनी शुरू हो गई है। इसका काम तो सिर्फ ये होता है कि एक बार अल्टरनेटर को मैग्नेट बनाकर सिर्फ स्टार्ट कर देना वहाँ तक जहाँ तक हमें वोल्टेज चाहिए। उसके बाद बात आती है कि ये समझ लीजिए कि मोटी तार का काम एक ऑटो का ही होता है, ठीक है। अब बात करूंगा इस मोटी तार की, जो मैंने ये जामनी रंग की यहाँ पर ये लाइन लगाकर ये कॉइलें बनाई हुई हैं। क्या होता है कि ये सीरीज में लगी हुई होती है। जी हाँ, एक फेस तो अल्टरनेटर के स्लिप रिंग से उठकर हमें मिल गया है, लेकिन अल्टरनेटर के एक स्लिप रिंग से तार उठाकर एक ब्रिज रेक्टिफायर में से होकर इस कॉइल में से होकर, ये कॉइल समझिए सीरीज में लगी हुई है। अब जैसे जैसे हम इस अल्टरनेटर के ऊपर लोड डालते चले जाएंगे तो होगा क्या, एक टाइम तो ऐसा भी होगा कि लोड इतना ज़्यादा हो जाएगा कि उल्टा 200 वाट का बल्ब नहीं जगेगा बल्कि 60 वाट का बल्ब जगेगा। कुछ ऐसा ही काम हो जाएगा कि जो ये मोटी तार है, ठीक है, अल्टरनेटर के फील्ड के ऊपर जो मोटी तार की वाइंड की हुई है तार, इसके अंदर वोल्टेज ज़्यादा जानी शुरू हो जाएगी और क्या होगा कि मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा। अब देखिए हो क्या रहा है कि अल्टरनेटर के ऊपर हम लोग लोड ज़्यादा डाल रहे हैं, लोड जैसा जैसा डालेंगे वैसे ही अल्टरनेटर की इस मोटी तार जो सीरीज में लगी हुई है इसके अंदर मैग्नेट और ज़्यादा बनना शुरू हो जाएगा। अगर मैग्नेट ही ज़्यादा बनेगा तो अल्टरनेटर के स्लिप रिंगों पर वोल्टेज भी उतनी ज़्यादा आनी शुरू हो जाएगी। तो ये ये वाली थ्योरी है कि अल्टरनेटर के अंदर दो फील्ड कॉइलें क्यों होती हैं, एक पतली तार और एक मोटी तार क्यों होती है। पतली तार का काम होता है कि परमानेंट एक मैग्नेट तैयार करके एक तरह का उसको स्टार्टिंग में ले आना। उसके बाद ऑटो का काम होता है मोटी तार का कि जैसे जैसे लोड डलेगा ये मोटी तार उतना ही मैग्नेट बनाकर दे देगी जितनी हमें वोल्टेज की एकदम ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों इसी प्रकार आगे मैं थ्री फेस की चौक के बारे में बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी एक बेसिक नॉलेज और दे देता हूं। अल्टरनेटर की तारें हमने उतारी हुई हैं, लोड नहीं है उन पर, ठीक है। हमने जनरेटर स्टार्ट कर दिया, अल्टरनेटर का रोटर घूम रहा है, ठीक है। अल्टरनेटर की दोनों तारों पर तो टेस्टर जगेगा जगेगा, एक तार पर तो 80 वोल्ट एसी आएंगे क्योंकि ये तो उस मोटी तार की कॉइल के सीरीज में से होकर आया हुआ है, और दूसरी तार पर जो कि स्लिप रिंग से सीधा उठाकर हमें मिल जाती है उस पर 150 वोल्ट एसी रहते हैं, लोड में भी रहेंगे और बगैर लोड के भी इसके अंदर एसी वोल्टेज इतने ही रहेंगे। अब आ जाती है थ्री फेस की थ्योरी। थ्री फेस के अल्टरनेटर के अंदर तीन स्लिप रिंग होते हैं, ये तो आपको पता ही है। तीनों स्लिप रिंग से तारें उठाकर आगे चौक यानी कि एक ट्रांसफार्मर पर दी जाती है। ट्रांसफार्मर को सीरीज में रखा जाता है। आगे जो तार हमें मिलती है लोड के लिए, ठीक है, ट्रांसफार्मर को सीरीज में रखा गया है प्राइमरी के थ्रू, और प्राइमरी से एक तार चली जाएगी और दूसरी साइड से हमें तार मिल जाएगी लोड के लिए। अब जैसे जैसे हम थ्री फेस के अल्टरनेटर पर लोड डालते चले जाएंगे, इसके प्राइमरी के अंदर उतने ज़्यादा ईएमएफ पैदा होंगे, जिसकी वजह जिसकी वजह से इसके सेकेंडरी पर उतनी ज़्यादा वोल्टेज आएंगे। यूँ समझे कि इस ट्रांसफार्मर को सीरीज में लगाया गया है, यानी कि प्राइमरी की तार को सीरीज में लगा दिया गया है। थ्री फेस का ट्रांसफार्मर है, जैसे जैसे लोड डालेंगे प्राइमरी के अंदर उतना ज़्यादा करंट जाएगा, सेकेंडरी पर उतनी ज़्यादा ही वोल्टेज देगा। सेकेंडरी के आगे डायोड लगे होते हैं, डायोड से आगे डीसी वोल्टेज अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों पर जाती होती है। अब जैसे जैसे लोड डालते चले जाएंगे, ट्रांसफार्मर ने क्या करना है, प्राइमर पर हम जितनी ज़्यादा वोल्टेज देंगे ट्रांसफार्मर का तो सिंपल ही है कि वो आगे सेकेंडरी पर उतनी ज़्यादा वोल्टेज देगा। अब जैसे ही सेकेंडरी पर वोल्टेज देगा, आगे डायोड लगे हैं, वो डीसी बनाकर आगे अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों पर उतनी ज़्यादा डीसी वोल्टेज देगा, जिससे फील्ड कॉइलों के अंदर फील्ड के ऊपर उतना ज़्यादा मैग्नेट बनना शुरू हो जाएगा।
मैग्नेट ज़्यादा बनेगा तो अल्टरनेटर के स्लिप रिंगों पर उतनी ज़्यादा वोल्टेज आएगी, और ये ऐसे ही नहीं आएगी। लोड अगर ज़्यादा डालेंगे तो क्या होगा, सीरीज में ट्रांसफार्मर के ऊपर उतना ही ज़्यादा वोल्टेज आएगी। ये वही थ्योरी है जो अभी भी समझाई थी कि ये एक 200 वाट का बल्ब और एक 60 वाट के बल्ब को अगर हम सीरीज में लगाते हैं तो होगा क्या, 60 वाट का बल्ब ही जगेगा। तो अगर लोड ज़्यादा होगा तो ट्रांसफार्मर के प्राइमरी के अंदर वोल्टेज ज़्यादा आएगी तो सेकेंडरी के अंदर ये वोल्टेज उतनी ही ज़्यादा निकालेगा। उम्मीद है दोस्तों कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप कहेंगे कि a.v.r के बारे में तो बताया ही नहीं, तो दोस्तों a.v.r का क्या काम होता है, इसको दो फेस दिए जाते हैं अल्टरनेटर से उठाकर ही, और अल्टरनेटर से ही उठाकर न्यूट्रल दिया जाता है। होता यह है कि आउटपुट वोल्टेज जैसे जैसे डाउन होती है अल्टरनेटर की, इसके F1 और F2 पर डीसी वोल्टेज उतने ज़्यादा आ जाते हैं और यहाँ पर तारें लगती हैं अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों की। इसका पूरा नाम ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर होता है दोस्तों। ये कंट्रोल करती है डीसी वोल्टेज को, यानी कि अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों पर जो इसने डीसी वोल्टेज देनी होती है ना, उसको ये कंट्रोल करती है। जैसे जैसे लोड डलेगा अल्टरनेटर के अंदर, ये वैसे वैसे डीसी वोल्टेज को बढ़ा देगी, जिससे अल्टरनेटर के फील्ड कॉइलों के ऊपर डीसी वोल्टेज जाएगी और मैग्नेट उतना ज़्यादा बनेगा फील्ड कॉइलों का। मैग्नेट ज़्यादा बनेगा तो अल्टरनेटर के स्लिप रिंगों पर उतनी ज़्यादा एसी वोल्टेज आनी शुरू हो जाएगी। उम्मीद है दोस्तों कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी।